नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं nimucet syrup के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, nimucet syrup आता है इंटास कंपनी का और इसका जो एमआरपी है वो है सत्तावन रुपये पचास पैसे साठ एम एल की बोतल का। और इसमें जो सॉल्ट है, जो कंटेंट्स हैं वो है एसिक्लोफेनेक एंड पैरासीटामोल। और इसमें जो पैरासीटामोल है वो पचास एम जी, सॉरी एसिक्लोफेनेक है वो पचास एम जी है और पैरासीटामोल है एक सौ पच्चीस एम जी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग बच्चों में होने वाले बुखार और दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है। जैसे कि बुखार दोस्तों, चाहे मलेरिया का हो चाहे टाइफाइड का हो, सभी प्रकार के बुखार को उतारने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ अगर बच्चे को कोई दर्द हो रहा है, चाहे वह चोट का हो, मोच का दर्द हो, या फिर आँख, नाक, कान, गले में कोई भी दर्द हो, दांत का दर्द हो, सिर दर्द हो, बदन दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, हड्डियों में दर्द हो, किसी भी प्रकार का दर्द है तो भी इसको दे सकते हैं। और बुखार उतारने के लिए तो इसका स्पेशली तौर पे इस्तेमाल किया ही जाता है। दोस्तों, जिसकी डोज़ होती है वो है पाँच पाँच एम एल दी जाती है। अगर बच्चा दो साल तक का है तो पाँच एम एल दी जा सकती है, ठीक है। और अगर उससे बड़ा है, पाँच साल तक का है तो साढ़े सात एम एल, और अगर उससे बड़ा है तो दस एम एल दे सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के इसको नहीं देना है। मैंने सिर्फ आपको नॉर्मली इसकी जो डोज़ है वो बताई है, फिर भी अब जब इसे देने लगो तो अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना आप, ठीक है। हो सकता है बच्चे को किसी और तरह की इन्फेक्शन हो या दर्द हो, आप इसे डोज़ वीडियो में देख के डोज़ दे दो तो हो सकता है प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और साथ में जो और दवाइयाँ देते हैं डॉक्टर, जैसे कि अगर बुखार है तो साथ में कोई एंटीबायोटिक भी दिया जाएगा, साथ में सर्दी खांसी है तो उसके लिए भी अलग से कफ कोल्ड का सिरप दिया जाएगा, तो साथ में भी ये दिया जाता है। और नॉर्मल दर्द और बुखार के लिए भी इसको घर में रखना चाहिए, बहुत ही ज़रूरत पड़ सकती है आपको कभी भी इसकी। तो इसकी जो डोज़ होती है दोस्तों बताई है मैंने। और ढाई एम एल जो होती है वो मतलब जैसे कि एक साल का बच्चा है, उससे थोड़ा बहुत छोटा है, उसे ढाई एम एल दिया जा सकता है। तो दोस्तों बिना डॉक्टर की सलाह के इसकी डोज़ को भी आपने नहीं देना है। इसका इस्तेमाल दो तीन दिन से लेके सात दिन तक इसका उपयोग किया जाता है और इसकी डोज़ को कभी भी ज़्यादा नहीं देना चाहिए, क्योंकि पैरासीटामोल जो होता है लीवर पे इफ़ेक्ट करता है और इससे नुकसान भी हो सकता है, बच्चे के चेहरे पे सूजन आ सकती है और स्वेल सांस लेने में दिक्कत हो सकती है।
तो डोज़ जितनी आपको डॉक्टर ने बताई है उतनी ही देनी है बच्चे को, और बच्चे को जब वो चेक कर लेंगे तभी इसकी डोज़ भी बताएंगे वो, ठीक है। तो इसके जो साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, नुकसान, इसको देने से बच्चे को उल्टी, घबराहट और पूरे शरीर में दाने निकलना, खुजली होना और चेहरे पे स्वेलिंग आना, चेहरे पे रेडनेस आ जाना, लाल हो जाना चेहरा और सांस लेने में दिक्कत होना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम लगती है आपके बच्चे को पहली खुराक देने से तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।